केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री Giriraj Singh ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि हिंदुओं को हलाल मांस खाना छोड़ देना चाहिए। हिंदुओं को सिर्फ झटका मीट खाना चाहिए। बता दें कि अपने संसदीय क्षेत्र बेगूसराय में पहुँचे Giriraj Singh ने आम लोगों से अपील की और लोगों को शपथ भी दिलाई। बेगूसराय सांसद ने लोगों से कहा कि अब से हलाल मांस खाकर अपना धर्म भ्रष्ट नहीं करेंगे। इस दौरान Giriraj Singh ने कहा कि वह मुस्लिम समुदाय के लोगों को बहुत सम्मान करते हैं। मुस्लिम समुदाय के लोग हलाल किया मीट बेचते हैं और खाते भी हैं। ये उनका अपने धर्म के प्रति समर्पण है। वे अपने धर्म के प्रति जागरूक है। Giriraj Singh ने हिंदू युवाओं से अपील करते हुए कहा कि हलाल किया हुआ मीट नहीं खाए। हिंदू भाई केवल झटका वाला मीट ही खाए। Giriraj Singh ने कहा कि सनातन में बलि प्रथा है, झटके के साथ बलि दिया जाता है। सनातन धर्म में बलि प्रथा ही झटका होता है। ऐसे में किसी भी हिंदू को हलाल मीट नहीं खाना चाहिए। Giriraj Singh ने आगे कहा कि वह भी पहले हलाल किया मीट ही खाते थे। जेडीयू नेता के कहने पर अब वह झटके वाला मीट खाते हैं। Giriraj Singh ने आगे कहा कि हिंदू भाइयों को मंदिरों के प्रति, देवी देवताओं के प्रति समर्पण होना चाहिए। जब तक समर्पण नहीं होता तब तक कुछ नहीं हो सकता। उन्होंने कहा कि भारत की पहचान सनातन से ही है। हिंदुओं की पहचान शिखा और तिलक से है। सभी हिंदू भाइयों को शिखा रखना चाहिए, तिलक लगाना चाहिए। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि मैं मुस्लिम भाइयों का बहुत सम्मान करता हूँ, इज्जत करता हूँ। वे हर दिन मस्जिद जाते हैं। मैं हिंदू युवाओं से कहना चाहता हूँ कि वह भी शाम में फ्री होकर एक बार मंदिर ज़रूर जाए। दुनिया में सनातन से बढ़िया कोई धर्म नहीं है। Giriraj Singh के बयान पर बिहार में सियासत तेज हो गई। जेडीयू के मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार ने बेगूसराय के सांसद और केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh के झटका और हलाल पर दिए गए बयान पर पलटवार किया। जेडीयू एमएलसी नीरज कुमार ने सोशल मीडिया एक्स पर प्रधानमंत्री मोदी की एक फोटो पोस्ट की, जिसमें पीएम एक साइकिल पर बैठे नजर आ रहे। नीरज कुमार ने प्रधानमंत्री के जूते को घेर कर Giriraj Singh से पूछा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जूता हलाल का है या झटके का। ऐसे ही अन्य अपडेट के लिए देखते रहें India News का डिजिटल प्लेटफॉर्म।